बॉलिवुड आक्ट्रिस मलाइका अरोडा के परिवार पर अचानक दुखों का पहार तूट पड़ा है। आक्ट्रिस के पिता का निधन हो गया है। खबरों के पताबिक मलाइका अरोडा के पिता अनिल अरोडा ने बैंडरा में अपने घर की छटी मंजल से कूद कर खुदकुशी कर ली है। ये घटना बुदवार सुबर नौ बची के करीब की बताई जा रही है। पुलस ने अनिल अरोडा के शब को पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है ताकि उनकी मौत के आसपास की परस्तितियों के जाच की जा सके। इस बीच उनके एक पडोसी ने बातचीत में बताया कि बीते दिनों वो किन हालात में थे। अनिल अरोडा के पडोसी, लाहरी ने बताया कि महस् तीन दिनों पहले ही उन्होंने अनिल अरोडा के साथ चैट किया था। पडोसी ने कहा कि अनिल अरोडा बहुत ही अच्छे इंसान थे और प्यार से बाचीत करते थे। आखरी बार जब वो घर आए थे तो ये भी कहा था कि अगली बार साथ बैट कर बिर्याने खाएंगे। लेकिन आज ये खबर सुनने के बाद वो डिप्रेस्ट मैसूस कर रहे हैं। आनिल अरोडा के पड़ोसी लाहरी का ये बयान अब तेजी से सुर्कियों में आ गया है। फिलाल हम मलाइका अरोडा और उनके पूरे परिवार को इस दुख की घाड़ी से उबरने की शक्ति मिलने की काम न करते हैं।